कि अग्ट नमस्कार्व आरोग विशेख कारग्रम हेलो डॉक्टर आपको हादीख स्वागत है आज हमारे साथ इस कारग्रम में पुश्थित है अकुला ही नहीं बलके पूरे विधर्व में प्रख्याद सेक्सरों को मनोरूख विशेख के डॉक्टर दीपक केरगत डॉक्तर सब्सक्राइब कारग्रम में हादिक स्वागत नमस्ते राक्र साब यह ऐसा विशेख सेक्स इसके उपर काफी लोग बूलने में हिश्की चाहते हैं और कोई कारेक्रम में अगर आप देखते हैं तो काफी इससे अच्छा नहीं माना जाता है तो लाइनिक समस्ता के बारे मे हमें लोग जो इतना हिश्की चाहते कि होसा अजय की हमारे समाज में हमारे देश में सेक्स मतलब ऐसा कुछ सिक्रेट है जे शेक्स मतलब अशब बूरा माना जाता है। हलाकि शेक्स अत्यंद मतलब भी तरह रहा है। क्योंकि हम आप जो भी पैदा हुए, वो कहा हुए? जेक्स से बढ़ा है, ना? मगर हमारे यहां ऐसा उपनली सेक्स के बारे में बात नहीं किया थी। मतलब सब जो ऐसे हजबन भाइब भी बैटे है ना? पती-बतनी बैटे हुए है और आपस में आपस में बैटे कर अच्छी बाती भी कर रहे है। और उदर से बच्चा आता है तो इतन दुरंद वो बाज़ो हो जाएंगे। कि अपने संस्कार है पहले से होते आ रहा है जलते आ रहा है। इसलिए जलो है। रक्तर साब जहां पर सेक्स की अगर बात आई तो सबसे पहले सबसे जादा अगर रूट या आजमे अगर डिफ्रेशन में जाता है तो नकों सिंकरक्तू लेकर सबसे जादा उसके मन में एक भावना बच्पन से लेकर जवानी मीलेकि जब उसके बाट भी कहीं तो भी चाहिकता भी सक्षण पुरूस उसके मन में कहीं ने पर आती है कि मुझे कंजोरी है या मुझे लेंगिक शिश्रिता है तो इसके क्या कारण हो सकती है इसक्तों ऐसा कि हाड़ एक बार आगा ना किसको रुदेविकात उसका आटएक आगया तो आदमी सेहन कर लेगा, तो ठीक हाड़ आगया उसके इलाज कर लेगा, सेक्स में मैं अपन नकू सकत्व है, या मुझे नकू सकत्व आया हुआ है, या मैं सेक्स करने लाइक नहीं हूँ, या लेंग हो गई है, और अभी मैं खुद अभी आदमी में नहीं रहा, अभी मैं पुरुष नहीं हूँ, मतलब वो ख्याल भी आ गया, तो उसके दिमाद में पुरा चलो रहता है, तो उससे वो डिप्रेशन में जा रिया, उससे वो एंक्शेस हो जादा, घबराट, बेचिनी, जिद अभी मैं कर सकूँगा कि नहीं कर सकूँगा, मैं मेरे पतनी के नजर में ऐसा कम हो जाओंगा, अभी फिर वो विचार चलो जाता है, और उससे और वो डॉझाल रहता है, और और पिर वो चक्र दुष्टे चक्र में आ जाता है, एक बार कभी कुछ गुआने उसका, परफा घर में जगड़े होना, चिर्चिडा होना, जो खीज है, वो पत्नी पर निकालना है, बच्चों पर निकालना है, इससे परद्धार रक्षी हो जाए. अट्रसाब को जो जैसे लहेंगिक समस्यार का विशेर दगए तो भी युगों में भी उसका बर्मान पाई जाता है. हाँ, मतलब ऐसा है रेखो, कि सेक्स कर नहीं सकना, मतलब लिंग में शिठिल दा आना, या शिठिल हो जाना, या मतलब उसमें वो परफॉर्मस नहीं कर सका, मतलब नपू सकत वाया वही, वो अभी सेक्स नहीं कर सकता, एन अंदर समें कमजूरी आ गई. तो ये एक तो ऐसा हो सकता है कि एक तो 35 साल के नीचे समझे हो जाता है, इसको ऐसा है, तो उसके कारण अलग होते हैं, और 35 साल के बाद में समझे हो जाता है, तो उसके कारण अलग हो सकते हैं, जैसा यूग में, जवान लोगों में, बच्चे है, तो बच्चे कैसा यूज तो बहुत ही ग्यान लोगों को हुआ है और फिर उसको भावना निर्मान हो जाती है तो सब देखके देखके और फिर उसमें वो कहिना कहीं जाके कोशिश करता है और कोशिश करके महां फेल हो सकता है कि वहां जब जाता है तो डर रहता है कोई मुसे देख लेंगा कोई देख लेंगा तो क्या होंगा या फिर मैं मेरी गर्लिफ्रेंड है उसके साथ में मैं कर सकूंगा कि नहीं कर सकूंगा उसके नजर में गिरी जाओंगा क्या तो फिर ऐसा होता है कि उस समय उसको डर लगता प्रगागी समझ से आसकती है और वो 35 साल की नीचे समझे आसा होता है तो समझ जाना कि वहीं यह साइकोलोजिकले मानसिक कारणों की वज़े से ऐसा हुआ है उसके लिए शारीक कारण नहीं है मानसिक इसका मतलब ऐसा भी नहीं कि 35 साल के बाद में होआ तो मानसिक नहीं है ऐसा भी नहीं है मोटा मोटा हिसाब में आपको बता है तो साइकोलोजिकल कारण मानसिक ग्रूप से वह नगू सकता उसको आगे ऐसा समझ जा सकता है वही समझ लब कि उसका उसका साइकोलोजिकल झाल झाल झाल